अगर मैं यह वाली इस पोखट की बात करों जो फ्रंट वाली स्पोकट है इसके जो डाते हैं पूरे दाते घश चुके हैं देखो इसके जो टित है टित पूरी तरीके से खतम हो चुकी है अब इसमें क्या लगा सकते हैं चलो आगे आप लोगों को वीडियो में बताता हूँ पूरी जानकारी वीडियो में देटा हूं आगे हेलो गाइस वेलकम बैक टू माई चैनल टेकनोज बाइक व्लोग मेरा नाम है इम्तियाज आज मेरे पास बजाज की सिटी हेंडड ईस बैक है और इस बायक में प्रोब्लम क्या है पता है जैसे गेर में बायक को डालते हैं और झटके से चोड़ते हैं तो घर करके आवाज आती है बतलब बहुत जूर से आवाज आती है और वो जो आवाज है वो है chain spokeit की रोबलम कर रही है यह वाली जो टीत अग्रेर है यह फ्रंट वाले यह बूरे तरीके से ढता हुए नजर आ रहोंगे आप लुगों को यह जो टीत पूरी घस चुकी है इसी वज़े से आवाज आ रही है जो पीछे की स्पोकेट है वो इतनी ज्यादा नहीं कटी हुए क्योंकि मैंने खोल के देखा है तो पीछे वाली स्पोकेट ज्यादा खतम नहीं हुए लेकिन जो आगे वाली स्पोकेट है वो पूरी तरीके से बोलेंगे खतम ही हो गई है ज इसमें लगाएंगे क्या आगे आप लोग वीडियो में देखते रहो सबसे पहले तो मैं जो इस फॉकट यह इसे खोल लेता हूं गेर में डालना है और जो इसमें चार नंबर के लगेगी चार, नंबर के बोल्ट होते हैं लगी वाले दोनों बोल को खोल ले नहीं हैं और जो इस पोकेट निकाल के दिखाता हूं मैं पहले आप लोगों को बाहर निकाल लेते हैं इस पोकेट को पीछे वाली स्पोकेट विम्हेन खोल के चेक किया था वह कम कटी थी मतलब यह आधी कट चुकी आधी अभी है लेकिन यह फ्रंट वाली यह पूरी खतम हो गई है इसको बा इसकी जो टीत है देखो यह 100% आवाज करेगी जब गेरें बाइक को डालेंगे हलके से भी जटके से मारेंगे तो आवाज करेगी और अगर हम किसी धलान में जा रहे हैं चड़ा रहे हैं तो भी आवाज करेगी यह अब इसके लिए जो इस पोकेट है फ्रंट वाली हो मैं यह कि आया यह इस पोकेट फ्रंट की इसी को चेंज करेंगे निकाल के माँ आप लोगों को दिखाता हूं देखो पीछे वाली रियर वाली अगर रही है मतलब इतनी ज़्यादा नहीं कटी यह वाली तो फ्रंट वाली डाल दो मिल जाती है चल जाए गए देखो सेम इस पो पूरे खटम इसे यहां पर देखो 14 लिखा हुआ मतलब 14 टी की जो गेर है 14 टी है 14 टी और जो मैं लगा रहा हूं उसमें भी सेम 14 ही है यह देखो यहां पर लिखा हुआ है 14 यह चल बाटी और जो मैं लगा रहा हूं इसमें भी चल बाटी है अब इसको इसका जो होल है वह मैच करा लोते हैं पहले जहां पर बोल्ट लगेंगे दो उसका होल मैच है यह देखो आराम से इस पोकिट लग जाएगी और किस बाइक की है अगे आप लोगों को मैं बता द इतनी है समाझे लो तो थोड़ा सा ठीक है अभी देखो यह भाई साब यह तो चल नहीं हाली नहीं थी चलो इसे लगाते हैं लगाने का सेम उसी तरीके से पहले चैन में बैठाना है और उसके बाद साफ्ट में लगा देना है अगर ना बैठे तो चैन को लूज कर लेना ल लूज कर लोगे अराम से बैठ जाएगी अब इत्यों फिलाल बैठ सुकिए चैन भी इससे टाइट हो जाएगी अगर लूज होगी चैन और इस पाकट चैन जो जाएगी तो चैन टाइट हो जाएगी टाइट करने की जरूरत भी नहीं कड़ेगी दोनों बोल्ट लगाते ह इसके देखते हैं मैच हो रहा है या नहीं हो रहा है चलो एक तो मैच हो गया दूसरा वाला मैच कर आलते हैं यह भी हो गया चलो लग जाएगा लग अभी मैंने आप लोगों को बाता है था क्या नंबर की तक डिखा दूंकर आप लोगों को चार नंबर की यह लंका गैगी इसमें और जब मेज को टाइट करना तो बाइता तो इसे बहुत ज्यादा ताकस समट्टाइट करना क्यांकि बोल्ट जो है बहुत चोटा सा और पतला सा होता है तूड सकता है इस पोकेट में यहां पर अगर मैं एलंकी की बात करों तो चार नंबर की एलंकी है यह देखो फोर एम कि अब इसकी जो इसको अब में चेंज ची में है उसके लिए क्या करेंगे इसकी जो data है बिल्कुल सरी जैनीच करते हैं वान बिल्कुल ठीक अब यह जो इस पोकेट है यह पूरी चेंज कर दिया हमने और जो इस पोकेट की समस्या थे गेर में बाइक को डालते थे और क्लक छोड़ते थे जो कि आवाज आ रही थे वह आवाज बंद हो जाएगी और यह है डिसकवर 150 CC ST बिसकवर 150 बोलोगे तो इस पोकेट यह महीं मिलेगी ST साथ में बोल दोगे इस पोकेट मिल जाएगी इसी की सेम इस पोकेट कोई प्रोग्लम नहीं आराम से बैट जाती है आप लोगों ने तो देखा ही यह बागी चलो यह वीडियो करते हैं एंड वीडियो कैसी रही आप ल लोगों इस वीडियो को लाइक नहीं किये इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों इस वीडियो को सेर करदेना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना